अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back to अपना टीचर डॉट कॉम। आज मैं जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूं उसका नाम है परफॉर्मेंस ऑफ Reciprocal Promises। अच्छा, परफॉर्मेंस की बात करें तो मैं इसके पीछे एक वीडियो बना चुका हूं जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वो वीडियो देखें ताकि आपको ये टॉपिक आसानी से समझ में आ सके। सही है, तो Reciprocal Promises की जो परफॉर्मेंस है उसके ऊपर हम बात कर रहे हैं। एक एग्जाम्पल से ये बात समझते हैं कि ए ने बी को कोई गुड्स देने हैं, ठीक है, इन रिटर्न बी ने कुछ कैश या कुछ अमाउंट ए को देनी है। तो ये एक दूसरे से एक प्रॉमिस कर रहे हैं कि हम एक, एक प्रॉमिस कर रहा है कि मैं गुड डिलीवर करूंगा किसको, बी को, और बी ये प्रॉमिस कर रहा है कि मैं उसको कैश दूंगा ए को। ये बाय कंडक्ट हो रहा है, मतलब ये स्पोकनली नहीं हो रहा, ये बाय कंडक्ट ही आपको पता चल जाएगा कि इम्प्लाइड एक तरह से कि ए डिलीवर करेगा गुड्स तो बी उसको अमाउंट को कैश देगा उसके, उसके अगेंस्ट। सही है, तो ये Reciprocal Promises हैं। सही, अब इसमें तीन कंडीशंस ने दी हुई हैं। लॉ ये बोलता है कि प्रॉमिस जो है, रेसिप्रोकल प्रॉमिस जो है वो म्यूचुअल भी हो सकता है, हो सकता है और इंडिपेंडेंट भी हो सकता है। अच्छा, इसकी मिसाल लें तो किस तरह से लेंगे कि अगर एक गुड्स डिलीवर कर रहा है, मैं इसी मिसाल को लेके चल रहा हूं ताकि आपको तीनों सिनेरियो समझ में आ जाए। ये हम पहली कंडीशन की बात कर रहे हैं। तो पहली कंडीशन के अंदर हम क्या कर रहे हैं कि ए ने डिलीवर करने बी को गुड्स फर्स्ट जनवरी को, फर्स्ट जनवरी 2020 को, सही है। ये गुड्स डिलीवर करेगा कि कब, फर्स्ट जनवरी 2020, और बी इसके अगेंस्ट कब कैश देगा, फिफ्टीन जनवरी 2020। मतलब ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं, ये ट्रांजैक्शन एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। किस तरह से कि ए ने गुड्स डिलीवर कर दिए फर्स्ट जनवरी को, यहां तक एक प्रॉमिस कंप्लीट हो चुका है, और उसी के अगेंस्ट बी ने फिफ्टीन जनवरी को, मतलब उसके पंद्रह दिन बाद जो है आपका कैश जो है वो डिलीवर कर दिया है ए को। तो ये म्यूचुअल और इंडिपेंडेंट हो गए। समझ आई बात यहां पर कि इसमें एक दूसरे के ऊपर कोई डिपेंडेंसी नहीं है। इंडिविजुअली ए ने गुड्स दिए बी को और बी ने कैश दे दिया ए को, सही है। अब दूसरा वाला पॉइंट हम समझते हैं कि म्यूचुअल और डिपेंडेंट कैसे हो सकता है। यही मिसाल लेते हैं कि ए ने बी को गुड्स डिलीवर, डिलीवर किए हैं, सही है, और बी ने उसके अगेंस्ट कैश दिया है। अब इस वाली कंडीशन के अंदर अगर हम सेकंड जनवरी की बात करें कि सेकंड जनवरी को ए ने गुड्स डिलीवर करने थे सही है, ए ने गुड्स डिलीवर करने थे लेकिन ए नहीं कर पाया डिलीवर गुड्स, ठीक है। तो उसके अगेंस्ट जो उसको कैश देना था थर्ड जनवरी को, अगर बी को कैश प्रोवाइड करना था तो वो प्रोवाइड नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि उसको गुड्स ही नहीं मिले। जब ए डिलीवर करेगा गुड्स तभी तो उसको कैश मिलेगा, क्योंकि उसने एक कंडीशन रखी हुई थी कि आपको गुड्स दिए जाएंगे, आप उसके बाद कैश की पेमेंट करें। अच्छा, अगर ए इस चीज़ पे नाकाम हो जाता है कि वो उसको गुड्स डिलीवर नहीं कर पा रहा, तो क्या होगा, उसके अगेंस्ट बी को शायद कोई नुकसान भी हो सके, तो ए उस नुकसान को पूरा भी करेगा क्योंकि उसने गुड्स टाइमली डिलीवर नहीं किए। अगर वो टाइमली डिलीवर करता तो शायद वो उसकी प्रोसेसिंग करके फर्दर आगे कस्टमर को बेच सकता था और उससे कुछ उससे प्रॉफिट कमा सकता था, जिससे उसको लॉस हुआ है, और वो लॉस कौन बेयर करेगा? ए बेयर करेगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई? तो इसका मतलब ये है कि दूसरे पार्ट में एक डिपेंडेंसी है कि एक डिलीवरेंस ऑफ गुड होगी तभी आपको अमाउंट और कैश मिलेगा, और अगर नहीं होगी तो आपको कैश भी नहीं मिलेगा, बल्कि आपको कंपनसेशन देनी पड़ रही है कि जो नुकसान बी ने बेयर किया है उसकी कंपनसेशन ए देगा। सही है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रेफरेंस के लिए कि कंपनसेशन जो है वो उसको प्रोवाइड करनी है। सही है, ये हमारे दो पॉइंट कवर हो गए। अच्छा, तीसरी पॉइंट की अगर हम बात करें तो तीसरा पॉइंट क्या है, यही मिसाल लेके चलते हैं कि ए ने बी को गुड्स देने हैं, सही है, बी को गुड्स देने हैं और बी ने फिर कैश देना है, ये तीसरा वाला पॉइंट है। अब कॉन्करेंट का मतलब क्या होता है? कॉन्करेंट का मतलब यहां पर लॉ ने बताया है कि यह है साइमल्टेनियसली। अब साइमल्टेनियसली क्या होता है? साइमल्टेनियसली का मतलब यह है बया वक्त, एक वक्त एक दूसरे को ट्रांजैक्शन कंप्लीट करनी है। किस तरह से? ए ने गुड्स देने हैं और बी ने उसी वक्त कैश देना है। इसकी एक बहुत अच्छी एग्जांपल ये है कि आप जब मार्केट में जाते हैं, कोई भी सौदा खरीदते हैं या कोई अपनी गारमेंट्स की परचेज के लिए जाते हैं मॉल्स वगैरह के अंदर, तो उसके अंदर आप क्या कर रहे होते हैं, शॉपकीपर के साथ आप दोनों विलिंगनेस होते हैं कि आपने उसको पैसे देने हैं और उसने फ़ौरन आपको वो प्रोडक्ट देना है जो आपने उससे डिमांड की है। तो ये क्या है, ये साइमल्टेनियसली और ये कॉन्करेंट है कि वो भी विलिंग है आपको गुड्स देने के लिए उसी वक्त ऑन the spot, और ऑन the spot आप भी उसको पैसे देने के लिए तैयार हो। तो इसके अंदर क्या है, साइमल्टेनियसली मतलब बया वक्त एक दूसरे को वो गुड्स भी ट्रांसफ़र कर रहे हैं और कैश भी दे रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये वाला जो पॉइंट है इसके अंदर हम ये मिसाल ले सकते हैं। इसकी अगर हम बात करें कॉन्करेंट, तो कॉन्करेंट के अंदर हमने क्या मिसाल ली है, शॉपकीपर की।
ठीक है, शॉपकीपर के अंदर जो ट्रांजैक्शंस होती हैं जितनी भी, वो आपकी कॉन्करेंट के अंदर आ जाएंगी। तो ये तीन अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं जो कि रेसिप्रोकल ऑफ प्रोमिसेस के अंदर हैं, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी ट्रांजैक्शन में, किसी भी परफॉर्मेंस में, किसी भी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दो पार्टीज का इन्वॉल्व होना जरूरी होता है। हमने कॉन्ट्रैक्ट में पहले भी बात की थी कि टू पार्टीज का होना जरूरी होता है। तो Reciprocal Promises भी इसी तरह से ही होता है कि इम्प्लाइड होता है, एक तरह से बाय कंडक्ट होता है। मतलब आपको बताने की जरूरत नहीं है इसमें, लेकिन आपको पता होता है कि एक गुड्स डिलीवर करेगा तो बी उसके अमाउंट कैश देगा उसके अगेंस्ट, अगर डिलीवर नहीं करेगा तो नहीं देगा। बस इसको तीन हिस्सों में इसने तोड़ दिया है कि अगर इंडिपेंडेंट होगा तो क्या कंडीशन होगी, डिपेंडेंट होगा तो क्या कंडीशन होगी, और कॉन्करेंट होगा साइमल्टेनियसली अगर उसको देखा जाएगा तो वो क्या कंडीशन होगी। I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक के साथ नई वीडियो में मुलाकात करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।